सो, जैसे ही गाइस आप लोगों ने लास्ट एपिसोड के अंदर देख लिया था Luo Feng emperor Chu palace जाता है जहाँ पे हेरिटेज हॉल होता है। वहाँ पे जाके वो कैलेमिटी बीस्ट की जो शेडो होती है उसे देखने के लिए आया था। उनकी एक तरीके से वो एक वीडियो देखने के लिए आया था। इस वीडियो को एक ही बार देखने का जो प्राइस था वो काफी ज्यादा था। लू फैंग वहाँ पे वो जो बुड्ढे की ओल्ड स्पिरिट होती है उसे कहता है कि उसे उस कैलेमिटी बीस्ट का उस शेडो को देखना है। वो जो बुड्ढा होता है वो लू फैंग को वार्न करता है क्या तुम श्योर हो कि तुम उस चीज को देखना चाहते हो? क्योंकि अगर किसी की भी जो सोल है वो गॉड किंग लेवल के नीचे की लेवल की रही तो वो बेयरली शायद से इस चीज को सर्वाइव कर पाएगा। लू फैंग हाँ के अंदर मुंडी हिला देता है, जिसके बाद लू फैंग उस टेरिफाइंग वीडियो को देखता है उस कैलेमिटी बीस्ट के। में वो कैलेमिटी बीस्ट की एक शेडो देखने के लिए मिलती है, जिसके अंदर वो जो कैलेमिटी बीस्ट होता है वो पूरी तरीके से रेड कलर का था एंड उसके बॉडी के अंदर से काफी सारी फ्लेम्स भी निकल रही थी। उसके कुल मिला के आठ पाव थे एंड काफी सारे बड़े बड़े विंग्स। बीस्ट का साइज इतना ज्यादा बड़ा था कि ऐसा लगता था कि पूरी की पूरी दुनिया इसी के चरणों के नीचे है। इसके बाद अचानक से वो जो बीस्ट होता है वो लू फैंग के डायरेक्शन के अंदर देखता है। जैसे ही लू फैंग उसके नजरों के अंदर देखता है, आंख मिला के उसकी पूरी तरीके से फट जाती है। ऐसे कहने के लिए तो ये बस एक वीडियो था, बट स्टिल लू फैंग के जो रोंगटे थे वो बुरी तरीके से खड़े हो चुके थे। इस बीस्ट को पूरी तरीके से बड़ी बड़ी चेन से बांध के रखा गया था। इसके बाद फाइनली लू फैंग इस बीस्ट की वीडियो को कंप्लीट कर लेता है। इसको देखने के बाद लू फैंग का पूरा का पूरा दिमाग हिल चुका था। वो सोच रहा था कि इस बीस्ट की बस शेडो को देखना इतना ज्यादा टेरिफाइंग है, तो अगर किसी दिन ये बीस्ट सामने उसके आ गया तो वो क्या ही कर लेगा, शायद ही वो उसे देख के जिंदा भी रह पाए। इस चीज से आप अंदाजा लगा सकते हो कि इस बीस्ट की शेडो को बस देखने के लिए आपका जो विल पावर का लेवल होता है वो सेकंड लेवल के ऊपर होना चाहिए, गॉड किंग लेवल के। लू फैंग के दिमाग में एक चीज आती है कि ये बीस्ट ये इतना ज़्यादा पावरफुल है एंड ये इतना पावरफुल होने के बाद भी इसे इस तरीके से जंजीरों से बांधा गया था। इसका मतलब कोई एग्जिस्टेंस है जो कि इससे भी ज़्यादा पावरफुल है एंड अगर ऐसी कोई और एग्जिस्टेंस हो सकती है जो इससे ज़्यादा पावरफुल है तो वो डेफिनेटली कल्टीवेटर्स होंगे। इस चीज़ से आप एक हिंट ले सकते हो कि डिवाइन किंग लेवल के ऊपर भी कोई रिलम होता है। एंड इस बीस्ट को देख के एक और चीज़ लू फेंग समझ चुका था कि जो बीस्ट है ये ओरिजिन कॉन्टिनेंट का नहीं है, ये मे बी इस केज के बाहर का हो। जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि ओरिजिन कॉन्टिनेंट भी जितना बड़ा दिखता है उतना बड़ा है नहीं, ओरिजिन कॉन्टिनेंट से भी बड़ी बहुत सारी चीजें हैं। जिसके बाद जो लू फैंग होता है वो थ्री थाउजेंड वॉइड बीस्ट की उस पिक्चर को अच्छी से देखता है एंड उसे अच्छे से कॉम्प्रहेंड करता है। लू फैंग के पास काफी ज्यादा टाइम था क्योंकि आफ्टर ऑल इस चीज को देखने के लिए उसने पूरे के पूरे वन लाख मेरिट्स दिए थे। लू फैंग उस बीस्ट को पूरी तरीके से ग्रो होते हुए देखता है। एट द एंड वो देखता है कि वो जो रॉबरी बीस्ट होता है वो एक्सट्रीमली पावरफुल था एंड उसके काफी सारे दोस्त भी बन चुके थे। लेकिन क्योंकि उस रॉबरी बीस्ट का बस एक ही मकसद था कि उसे पावरफुल बनना है, तो एक एक करके उस रॉबरी बीस्ट ने अपने दोस्तों को भी भरा दिया एंड उसके सारे दोस्त मारे गए। एट द एंड उसके स्ट्रॉन्ग बनने के रास्ते के ऊपर वो अकेला ही रहा एंड फाइनली एक दिन उसे पकड़ा गया एंड किसी को भी नहीं पता कि वो कैसे पकड़ा गया। इवन वो जो रॉबरी बीस्ट था वो खुद भी एक्सपीरियंस नहीं कर पाया था कि उसे किस तरीके से पकड़ा गया एंड किसने पकड़ा हुआ है। इस तरीके से आप सोच सकते हो कि उस रॉबरी बीस्ट से भी ज्यादा पावरफुल कौन सा एग्जिस्टेंस होगा। इन सारी चीजों को जानने के बाद एंड कॉम्प्रहेंड करने के बाद लू फेंग काफी सारी चीजें सीखता है, जैसे कि इस दुनिया में अपने आप को पावरफुल मानना ये सबसे बड़ी गलती है क्योंकि तुमसे भी ज्यादा पावरफुल कोई हो सकता है। एंड इसके अलावा जो डाव है, डाव को प्रैक्टिस करने के लिए कोई भी शॉर्टकट नहीं होता।
एंड उसकी जो the art of element technique है, जो कि उसकी सोल पावर टेक्निक है या फिर जो विल पावर टेक्निक है, वो भले ही इस वक्त काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो, लेकिन जैसे जैसे वो फ्यूचर के अंदर स्ट्रॉन्ग बनता जाएगा, उसकी जो टेक्निक है ये कमज़ोर होती जाएगी। क्योंकि आफ्टर ऑल ये बस एक टेक्निक है जिसको ऑलरेडी उसने परफेक्शन तक कॉम्प्रहेंड कर लिया है। फ्यूचर के अंदर जो उसके एनिमीज होंगे वो धीरे धीरे करके ज़्यादा पावरफुल होते रहेंगे। तो डेफिनेटली उसकी काफ़ी सारी जो टेक्निक्स है वो मे बी उनके अपोनेंट्स के ऊपर काम ना करे। इसी तरीके से वक्त बीतता रहता है एंड लू फेंग ग्रेट डाओ को प्रैक्टिस करता रहता है। लगभग लगभग सेवेंटी टू सेंचुरीज बीत चुकी थी जब से लू फेंग चड्डू सिटी के अंदर आया था। सीन शिफ्ट होता है एंड हम लोगों को ओरिजिनल यूनिवर्स का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे लू फेंग का एक इंकार्नेशन जो कि ओरिजिनल यूनिवर्स के विल पावर को झाँक के देख रहा था। एंड वहाँ पे ऑलरेडी जो लू फेंग था वो complete avenue of origin of life को देख चुका था एंड उसकी सिक्स मेजर ब्रांचेस को भी देख चुका था। वो ऑलरेडी इन सब चीजों को चॉज रिलम के पीक तक कल्टीवेट कर चुका था। इसके अलावा जो लू फेंग था उसके पास सेवन पीसेस थे चॉज लाइफ मटेरियल्स के। लेकिन इतना सब करने के बाद भी जो लू फेंग था वो first section of trinity form eight revolution life body को नहीं कॉम्प्रहेंड कर पा रहा था। इसके अंदर थ्री मेजर ब्रांचेस आते थे जैसे कि life spirit, life body and life source. Lu Feng already life spirit and life body को पूरी तरीके से पीक तक कॉम्प्रहेंड कर चुका था चॉज रिलम के एंड अभी उसे वो और ज़्यादा कॉम्प्रहेंड नहीं कर पा रहा था। उसे ऐसा लग रहा था कि अगर वो उसे और ज़्यादा कॉम्प्रहेंड करना चाहता है तो उसे गॉड किंग लेवल के ऊपर ब्रेक थ्रू करना पड़ेगा। इससे लू फेंग काफी ज़्यादा परेशान हो चुका था। वो अपने आप से कहता है क्या उसे सही में गॉड किंग लेवल के ऊपर अपना ब्रेक थ्रू करना पड़ेगा इस चीज़ को कॉम्प्रहेंड करने के लिए। फिर लू फेंग के दिमाग में आता है कि मे बी उसे एक हुनियान क्रिस्टल स्पिरिट फ्रूट को कंज्यूम कर लेना चाहिए। उसने पहले से ही सोच के रखा था कि पांच हुनियान क्रिस्टल स्पिरिट फ्रूट्स को वो चॉज रिलम के अंदर यूज करेगा एंड बाकी के पांच को वो डिवाइन किंग रिलम के ऊपर पहुंचने के बाद इस्तेमाल करेगा। ऑलरेडी उसकी जो फाइव ब्रांचेज है वो ऑलरेडी पीक तक पहुंच चुकी है। जब लू फेंग इन सब चीजों के बारे में सोच ही रहा होता है तभी अचानक से उसे एक मैसेज आता है जो कि लू फेंग के मास्टर का था। उन्होंने लू फेंग को डीचू पैलेस के अंदर समन किया था। लू फेंग तुरंत अपने सारे काम काज छोड़ के तुरंत डीचू पैलेस की तरफ भागता है कि ये फर्स्ट टाइम था पूरी की पूरी ट्वेंटी सेंचुरीज के अंदर कि उसके मास्टर ने उसे याद किया हो। हम लोगों को एम्परर चू पैलेस का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे जो एम्परर चू थे वो जमीन के ऊपर बैठे हुए थे एंड उनकी जो बॉडी थी वो काफी ज्यादा बड़ी थी। एम्परर चू सोच रहे थे कि जो एंसेस्टर है उन्होंने इस बार सारे के सारे जो थर्टीन एम्परर्स थे एशियन कंट्री ऑफ यांगफेंग के उनको रिसोर्सेज का कोटा बेचा हुआ था। इन रिसोर्सेज के कोटे के अंदर काफी ज्यादा लार्ज नंबर ऑफ रिसोर्सेज होते थे कि इन्हें अपने अपने टेरिटरीज के अंदर या फिर अपने अपने डिसाइपल्स के अंदर बांटने होते थे। ये सारे जो रिसोर्सेज होते थे इनके ऊपर सबसे ज्यादा हक होता था रॉयल फैमिलीज का। रही बात गेस्ट ऑफिशियल्स की तो उनको इन सब चीजों के लिए काफी ज्यादा मेहनत करनी पड़ती थी, उनको मेरिट्स इकट्ठा करने पड़ते थे इन सारे रिसोर्सेज को एक्सचेंज करने के लिए। लेकिन अगर किसी का कोई पर्सनल डिसाइपल हो तो वो उसको जितने चाहे उतने रिसोर्सेज प्रोवाइड कर सकता है एंड किसी का पर्सनल डिसाइपल किसी भी रॉयल फैमिली से ज्यादा रिसोर्सेज डिजर्व करता है। एम्परर चू के कुल मिला के तीन डिसाइपल्स थे जिसके अंदर से जो उसके दो डिसाइपल्स थे वो बीच बीच में उन्हें देखने के लिए आते रहते थे एंड उनसे गाइडेंस वगैरह भी लेते रहते थे। बट उनका ये जो थर्ड डिसाइपल था यानी कि लू फैंग पिछले ट्वेंटी सेंचुरीज के अंदर एक भी बार उनसे मिलने के लिए नहीं आया था। ना लू फैंग ने एम्परर चू से कोई गाइडेंस ली थी। कुछ रॉयल एलाइट्स के अलावा जो एम्परर चू थे वो अपने इन तीन डिसाइपल से काफी ज्यादा क्लोज थे। जो रॉयल एलाइट्स होते थे उनको ऑलरेडी रिसोर्सेज मिलते रहते थे। डीचू के ओपिनियन के अंदर उसके जो तीन पर्सनल डिसाइपल्स है इनको भी रिसोर्सेज मिलने चाहिए बराबरी से। बाकी दो को तो मिल जाते थे, लेकिन उनका ये जो थर्ड डिसाइपल था, यानी कि लू फैंग, इसे अकेले ही कल्टीवेट करने की आदत थी। फाइनली लू फैंग यहाँ पे आ जाता है। लू फैंग एम्परर चू को ग्रीट करता है। एम्परर चू लू फैंग की तरफ़ देखते हैं एंड कहता है, लू फैंग, जब से तुम मेरे डिसाइपल बने हो, तब से तुम एक भी बार मेरे से कोई एडवाइस लेने के लिए नहीं आए पिछले ट्वेंटी सेंचुरीज के अंदर। क्या तुम्हें अपने पाथ्स को लेके कोई भी कंफ्यूजन नहीं है? लू फैंग कहता है, मास्टर मुझे कुछ कंफ्यूजन है ओरिजिन ऑफ़ लाइफ से लेके। ये चीज़ सुनते ही थोड़ा सा अजीब सा एक्सप्रेशन बनाता है, क्योंकि उसे ओरिजिन ऑफ़ लाइफ के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पता था। वो कहता है ग्रेट ओरिजिन ऑफ़ डिस्ट्रक्शन उसके बारे में क्या ख्याल है? क्या वो ग्रेट ओरिजिन ऑफ़ डिस्ट्रक्शन को तुम अच्छे से कॉम्प्रहेंड कर पा रहे हो? एम्परर चू ने इसलिए पूछा था क्योंकि emperor Chu great origin of destruction को कॉम्प्रहेंड करते थे एंड वो इसके बारे में लू फैंग को ज़्यादा अच्छे से बता सकते थे। लू फैंग कहता है कि फ़िलहाल के लिए जो ग्रेट ओरिजिन ऑफ़ डिस्ट्रक्शन है उसके अंदर उसे कोई भी डाउट नहीं है। जो लू फैंग के दो लीनियजेस थे ग्रेट ओरिजिन ऑफ़ डिस्ट्रक्शन के अंदर, यानी कि दो प्रैक्टिस जो कि वो फॉलो कर रहा था, उसके अंदर 72 sword of annihilation sky splitting lineage था, जो कि डार्क स्काई लीनियज से बिलोंग करता था। ये दोनों के दोनों ऑलरेडी चौध रिलम के टॉप लेवल के ऊपर पहुँच चुके थे एंड इससे आगे वो इसलिए नहीं बढ़ पा रहे थे क्योंकि जो मोरुशा था वो खुद भी चौध रिलम के अंदर ही था। एंड जैसे कि आप लोगों को अच्छी से पता होगा कि जो लू फैंग है वो मोरुशा के थ्रू ही अपना ग्रेट ओरिजिन ऑफ़ डिस्ट्रक्शन को कॉम्प्रहेंड करता है। लेकिन अब जब मोरुशा खुद ही चौध रिलम के ऊपर है तो वो उससे कितना ही कुछ सीख सकता है इस चीज़ के बारे में। डेफिनेटली उसका ये जो ग्रेट ओरिजिन ऑफ़ डिस्ट्रक्शन का प्रैक्टिस है, ये ग्रेट ओरिजिन ऑफ़ लाइफ से स्लो है। जिसके बाद एम्परर चू कुछ नहीं कर सकते थे एंड वो लू फैंग से पूछते हैं, चलो अच्छा ठीक है, बताओ कि ओरिजिन ऑफ़ लाइफ के अंदर तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? लू फैंग होता है, वो तुरंत अपने हाथों को वेव करता है, एक ग्रे पार्टिकल अपीयर होता है उनके सामने। जो कि डायरेक्टली क्रैक होता है एंड उसके अंदर से और दो पार्टिकल्स बाहर आते हैं जो कि यिंग एंड यांग एनर्जी के फ्यूजन्स थे। लू कहता है कि मुझे मोस्ट बेसिक पार्टिकल जो कि परफेक्ट चॉज लेयर के क्रिएचर्स है, इनके ट्रिनिटी फॉर्म के अंदर कंफ्यूजन है। सारी चीज़ें देखने के बाद जो एम्परर चू होता है वो स्माइल करते हुए कहता है कि मेरे डिसाइपल तुमने काफ़ी कुछ सीख लिया बट स्टिल तुम इस चीज़ को समझ नहीं पाए। से जो एम्परर थे, क्योंकि वो ग्रेट ओरिजिन ऑफ़ डिस्ट्रक्शन को कॉम्प्रहेंड करते थे तो उनको ओरिजिन ऑफ़ लाइफ के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पता था। वो फैंग एम्परर की तरफ़ देखता है एंड कहता है अच्छा आपका डिसाइपल बीस सेंचुरी से भी ज़्यादा इस चीज़ को कॉम्प्रहेंड कर रहा है एंड उसने लगभग लगभग अपनी पूरी जी जान लगा दी, लेकिन उसके बाद भी मैं इन सब चीज़ों को समझ नहीं पा रहा। मैं आपकी गाइडेंस चाहता हूँ। एम्परर चू कहता है, क्या ट्रिनिटी फॉर्म ये काफ़ी ज़्यादा रिलेटिवली सिंपल बॉडी स्ट्रक्चर होता है। एम्परर चू सोच सोच के बता रहे थे। ऐसा मत सोचना कि सोच सोच के बता रहे थे, इसका मतलब अटक अटक के बता रहे हो। बस एम्परर चू डिवाइन किंग रिलम के ऊपर थे एंड उनकी जो थिंकिंग कैपेसिटी थी वो किसी भी नॉर्मल चॉज रिलम या फिर चॉज रिलम ट्रांसजेंट या फिर किसी भी ऑर्डिनरी गॉड किंग लेवल से बहुत ज़्यादा आगे थी। एम्परर चू अपने हाथों को वेव करता है एंड सडनली एक गोल्डन स्केल बीटल की बड़ी सी डेड बॉडी हॉल के अंदर आ जाती है। वो कहते हैं, ये एक चॉज रिलम क्रिएचर की डेड बॉडी है। इसका जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो टेन डायरेक्शन वर्ल्ड से काफ़ी ज़्यादा एडवांस है एंड ये ट्रिनिटी फॉर्म से भी एडवांस है। एंड ये जो बीटल है ये इतना ज़्यादा पावरफुल है कि इवन ये गॉड किंग लेवल से भी अपनी बॉडी की मदद से लड़ सकता है। तुम्हें इस चीज़ को स्टडी करना चाहिए। मुझे लगता है कि इस चीज़ को स्टडी करने से तुम्हें काफ़ी अच्छी खासी अंडरस्टैंडिंग होगी।
समझने से तुम्हें सिंपल ट्रिनिटी फॉर्म के बारे में काफी कुछ पता चलेगा। लू फैंग इस डेड बॉडी को देखता है तो वो पूरी तरीके से शॉक हो जाता है, क्योंकि इसके अंदर से जो ऑरा निकल रहा था वो सही में काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग था। आफ्टर ऑल उसने कभी भी इतने बड़े क्रिएचर को नहीं देखा था, ना इसके बारे में कभी कुछ सुना था। एम्परर डीचू कहता है कि जो थंडर एंसेस्टर है उन्होंने अपनी पूरी की पूरी जिंदगी काफी सारी मिक्स्ड ब्लड लाइन के क्रिएचर्स को स्टडी करने में बिता दिया है एंड ये उन्हीं का पाला हुआ एक क्रिएचर है जिसे उन्होंने खुद कल्टीवेट किया था। तुम अभी जा सकते हो एंड इस चीज को अच्छे से स्टडी करना। इस चीज को स्टडी करने के बाद तुम्हारी जो अंडरस्टैंडिंग होगी वो काफी ज्यादा डीप हो जाएगी एंड अगर शायद से तुम हुनियन क्रिस्टल स्पिरिट फ्रूट को कंज्यूम करते हो तो तुम एक ही बारी के अंदर पूरी के पूरे ट्रिनिटी फॉर्म को समझ सकते हो। लू फैंग तुरंत इस बॉडी को उठा लेता है एंड अपने मास्टर को थैंक्स कहता है। इसके बाद वो यहाँ से चला जाता है। लू फैंग के जाने के बाद जो एम्परर चू होता है वो सोचता है, इसे तो मैंने अपने इस डिसाइपल को यहाँ पे कुछ रिसोर्सेज देने के लिए बुलाया था, बट इसे इस वक्त इस गोल्डन स्केल बीटल की ज्यादा जरूरत थी एंड ये जो गोल्डन स्केल बीटल की जो डेड बॉडी है इसी की कीमत लगभग लगभग कई मिलियन मैरिट्स के आसपास होगी, तो ये भी एक टाइप का रिसोर्सेस ही हो गया। आफ्टर ऑल जो डीचू था वो सेटिस्फाई था कि आफ्टर ऑल वो लू फैंग को सफिशिएंट रिसोर्सेज प्रोवाइड कर पा रहा है। कहीं ना कहीं जो डीचू था वो लू फैंग को कुछ ज्यादा ही फेवर करता था अपने मन के अंदर। लू फैंग का जो ग्रोथ पोटेंशियल था वो एक अलग ही लेवल के ऊपर था। लू फैंग डीचू पैलेस से आने के बाद सीधा अपने स्टार टावर के अंदर चला जाता है एंड वो जो उसे नई नई डेड बॉडी मिली थी उस बीटल की, वो उसे प्रैक्टिस करने के लिए चला जाता है, यानी कि उसे कॉम्प्रहेंड करने के लिए। वैसे तो ये जो बड़ी सी बीटल की डेड बॉडी थी ये देखने में काफी ज्यादा स्केरी थी। ये कुछ कुछ लू फैंग के गोल्डन हैंड बैमूथ की तरह दिख रही थी। इसके बाद लू फैंग सोचता है कि अकॉर्डिंग टू मास्टर ये जो बॉडी है इसे थंडर एंसेस्टर ने खुद कल्टीवेट किया था एंड इस चीज के ऊपर स्टडी भी की थी। हेरिटेज हॉल के इन्फॉर्मेशन के हिसाब से जो लू फैंग था वो बहुत पहले ही समझ चुका था कि जो पूरी की पूरी दुनिया है वो सुप्रीम लॉस के हिसाब से चलती है। एक तरीके से देखा जाए तो ये जो पूरी की पूरी दुनिया है वो एक पिंजरा है एंड इस पिंजरे के अंदर बस चलते हैं supreme laws, origin continent and three thousand original universe है वो सारे के सारे भी इसी पिंजरे के अंदर आते हैं। लेकिन इस पिंजरे के बाहर का जो स्पेस है वही हुनियान एनर्जी को कल्टीवेट किया जाता है एंड मे बी उस स्पेस के अंदर पैदा होने वाले जो क्रिएचर्स है उनकी खून के अंदर भी हुनियान एनर्जी हो। जितने भी सीनियर ऑफिशियल्स है थंडर एशियन कंट्री के या फिर रॉयल फैमिलीज के, वो सारे के सारे इन्हीं चॉटिक ओरिजिन ब्लड लाइन वाले क्रीचर्स के थ्रू प्रैक्टिस करते हैं। ये जो क्रीचर्स होते हैं इनके पास टेन डायरेक्शनल वर्ल्ड फॉर्म होता है जो कि ट्रिनिटी फॉर्म से काफी ज्यादा बढ़कर होता है। ट्रिनिटी फॉर्म वो फॉर्म होता है जिन फॉर्म्स के अंदर लू फैंग अभी तक उन क्रीचर्स को स्टडी कर रहा था, यानी कि उस चॉज लेवल के क्रीचर्स को। इसके बाद जो लू फैंग होता है वो इस बैमूथ के एक बूंद खून को लेता है। इस एक बूंद खून को लू फैंग तुरंत अपने हाथों से काफी सारे छोटे छोटे पार्टिकल्स के अंदर डिवाइड कर लेता है। जब वो इस ब्लड की बूंद को काफी सारे पार्टिकल्स के अंदर डिवाइड करता है तो वो देखता है कि इस गोल्डन स्केल बीटल की हर एक पार्टिकल के खून के बूंद के अंदर काफी ज्यादा पावरफुल स्पिरिचुअलिटी है। इसके अंदर की जो पावरफुल फ्लक्चुएशंस थी उसकी को देख के लू फैंग समझ चुका था कि नो वंडर ये जो चीज़ है, ये जो जानवर है, ये गॉड किंग लेवल के वॉरियर से भी फाइट कर सकता है। लू फैंग तुरंत वो जो खून की बूंद होती है उसे और नौ छोटे छोटे पार्टिकल्स के अंदर डिवाइड कर लेता है एंड जो छोटे छोटे नौ पार्टिकल्स होते हैं ये भी तीन पार्ट्स के अंदर डिवाइड थे। एक तरीके से जो तीन पार्ट्स थे ये आपस में एक दूसरे से चिपके हुए थे, यानी कि फ्यूज थे एंड ये तीन पार्टिकल्स धीरे धीरे एक रोटेशन मोशन को भी कैरी कर रहे थे। सारी चीजों को देख के जो लू फैंग था वो काफी ज्यादा अमेज था। शायद से लू फैंग इन सब चीजों के बारे में कुछ डाउस के अंदर या फिर कुछ एशियन टैक्स के अंदर पढ़ सकता था, लेकिन इन सब चीज़ों को खुद अपने आँखों से देखने से अच्छा और क्या हो सकता है। सारी चीज़ों को देखने के बाद एंड लू फैंग के अंडरस्टैंडिंग के बाद जो लू फैंग की लाइफ बॉडी होती है वो ऑलरेडी चौध रिलम के पीक के ऊपर पहुँच चुकी थी। एंड साथ ही साथ लू फैंग को इस बार इस बीटल के डेड बॉडी से काफ़ी फ़ायदा हुआ था। लू फैंग इस चीज़ को अच्छे से कॉम्प्रहेंड करता है। वो कहता है थ्री पार्टिकल्स जो कि एक दूसरे से परफेक्टली ब्लेंड हुए पड़े हुए हैं। एंड ये पार्टिकल्स आपस में मिलकर एक ट्रिनिटी फॉर्म बनाते हैं। सही में देखने में काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। जितने भी पहले उसने क्रीचर्स के बारे में स्टडी किया था, वो परफेक्ट चार्ज लेयर क्रीचर्स उनके जो पार्टिकल्स होते थे वो काफ़ी ज़्यादा बड़े होते थे। एंड उनके अंदर यिंग एंड यांग एनर्जी के पार्टिकल्स होते थे, जो कि मिलकर ट्रिनिटी फॉर्म को बनाते थे। लेकिन ये जो क्रिएचर था, इस क्रिएचर के बॉडी के अंदर ये जो टेन डायरेक्शनल वर्ल्ड था, इसके अंदर हर एक इसका छोटा छोटा जो पार्टिकल था, वो तीन पार्टिकल से मिलकर बना हुआ था। एंड इसका हर एक तीन पार्टिकल मिलके एक ट्रिनिटी फॉर्म को बना रहा था। इस तरीके से जो लू फैंग था, उसने दो डिफरेंट ट्रिनिटी फॉर्म्स को स्टडी किया था। एक तो चॉस परफेक्ट लेवल क्रिएचर से एंड एक इस क्रिएचर से। उसके बाद लू फैंग इन सब चीज़ों को कॉम्प्रहेंड करना स्टार्ट कर देता है और अच्छी तरीके से। मैं ज़्यादा इन सब चीज़ों के बारे में आपको एक्सप्लेन नहीं करूँगा, वरना आप बोर हो जाओगे। इसलिए कुछ सालों के अंदर चड्डू सिटी के अंदर लू फैंग को सबसे ज़्यादा top notch inheritance and resources मिले थे। तो डेफिनेटली लू फैंग ने अपने आप को पूरी तरीके से कल्टीवेशन के अंदर बिजी कर लिया था। चड्डू सिटी के अंदर काफ़ी सारे छोटे मोटे डिस्प्यूट्स होते रहते थे, यानी कि छोटे मोटे झगड़े, लेकिन लू फैंग इन सब चीज़ों पर वजह ज़्यादा ध्यान नहीं देता था। वही हम लोग को देखने के लिए मिलता है चू जिया हाओ और चू यान हाओ। और चू यान हाओ तो आपको याद ही होगा, जिसको मार मार के लू फैंग ने लिटरली जूस बना दिया था। ये दोनों एक दूसरे से बात करते करते दारू पी रहे थे। सडनली उन लोगों को एक मैसेज रिसीव होता है जो कि रॉयल फैमिली की तरफ़ से था। एंड ये एक टास्क था। इस टास्क को देख के ये पूरी तरीके से शॉक हो चुके थे कि आँखें पूरी तरीके से बाहर आ चुकी थी, क्योंकि ये जो टास्क था ये कोई ऑर्डिनरी टास्क नहीं था, ये एक हेवन लेवल का Mission था। तो चू जी होता है वो थोड़ा सा कंफ्यूज था, क्योंकि नॉर्मल सर्कमटेंसेस के अंदर जितने भी फ़र्स्ट क्लास के मार्किस है उन सभी लोगों को जो हाईएस्ट लेवल का Mission होता है वो बस किंग लेवल का Mission ही असाइन होता है। लेकिन हेवन लेवल का Mission ये शायद से tens of thousands of centuries के अंदर एक ही बार ऐसा मौका मिलता है कि इस तरीके के Mission मिलना काफ़ी ज़्यादा रेयर होता है। ये जो Mission होता है ये बस फ़र्स्ट क्लास के रॉयल फैमिलीज़ के मार्किस ही कर सकता है। तो गेस्ट ऑफिशियल है लू फैंग जैसे, वो इन सारे Mission को एक्सेप्ट नहीं कर सकते। मार्किस चूयान चूजी की तरफ़ देखते हुए कहता है एक्चुअली एक्चुअली हम लोग को हेवन लेवल का Mission मिला है। ये सही में, ये सही में काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात है। अगर हम इस Mission को पास कर जाते हैं तो हमें जो रिसोर्सेज मिलेंगे उसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते। वो सही में काफ़ी ज़्यादा टेरिफाइंग होंगे। तो जल्दी से इस Mission के लिए प्रिपेयर होना स्टार्ट कर देना चाहिए। डेफिनेटली जितने भी बाकी के फ़र्स्ट क्लास के मार्केट्स थे उन सभी लोगों का भी यही रिएक्शन था इस Mission को देखने के बाद। शायद से अब जाके आप लोगों को पता चलेगा कि किस तरीके से जो सेवन फ़र्स्ट क्लास के मार्केसेस है ये लोग किस तरीके से कम्पीट करते हैं रिसोर्सेज के लिए। एंड इन लोगों की जो फाइट्स होती है कितनी ज़्यादा ब्रूटल हो सकती है। सीन शिफ्ट होता है हम लोग को एशियन फ्लेम विल्ड कंट्री का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे कुछ डिसाइपल्स जो कि गॉड किंग लेवल के ऊपर थे, वो लोग आपस में डिस्कस कर रहे थे उनको जो रिसोर्सेज मिलता है, वो जो रिसोर्सेज होता है वो इतने ज़्यादा नहीं होते। लेकिन इस वक्त जो फ़र्स्ट सेवन क्लास के मार्किसेस है, क्योंकि बस चॉर्ज रिलम के ऊपर है, उनको जो Mission मिल रहा है इस हेवन लेवल के Mission के अंदर, ये लिटरली काफ़ी ज़्यादा है। यानी कि इनको जो रिसोर्सेज मिलता है उनके कंपेरिजन के अंदर वो रिसोर्सेज इवन टेन परसेंट भी नहीं है। अगर वो इन मार्किसेस की मदद करे तो मे बी उन सारे रिसोर्स के अंदर कुछ ना कुछ हिस्सा इन लोगों को भी मिल सकता है। अगर कोई गेस्ट ऑफिशियल लेवल का वॉरियर होता है, इवन वो गॉड किंग लेवल का भी होगा, फिर भी उसके लिए जो मेरिट होता है वो इकट्ठा करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि इवन अगर उसके पास मिलियंस ऑफ मेरिट होंगे उसके बाद भी वो अल्टीमेट लेवल के रिसोर्सेज से काफ़ी ज़्यादा दूर होता है। जो अल्टीमेट इनहेरिटेंस होता है इन दो एशियन कंट्रीज के, उसके लिए कम से कम आपके पास थर्टी मिलियन मेरिट चाहिए। सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव तो हुनियान ब्लड लाइन के इनहेरिटेंस होता है, को कल्टीवेट करने के लिए आपके पास लगभग लगभग hundreds of millions of merit होने चाहिए। एंड इस तरीके से इवन जो गेस्ट ऑफिशियल्स होते हैं उनको भी ज़्यादा कोई फायदा नहीं मिलता, इवन उनका रैंक ज़्यादा ही क्यों ना हो। जो रॉयल फैमिलीज के मेंबर्स होता है या फिर जो पर्सनल डिसाइपल्स होता है उन्हीं लोगों को सबसे ज़्यादा रिसोर्सेज मिलता है। अगर लू फैंग एम्परर चू का डिसाइपल नहीं बना होता तो लू फैंग को भी ज़्यादा कुछ नहीं मिलता। शायद से आज लू फैंग जो कुछ भी पा पा रहा है या फिर जो भी रिसोर्सेज उसको मिल रहा है उसका इवन वो टेन से फिफ्टीन परसेंट भी नहीं इकट्ठा कर पाता अपनी पूरी ज़िंदगी के अंदर भी। जो लू फैंग था वो सक्लूजन के अंदर प्रैक्टिस कर रहा था, लेकिन अचानक से जो डी चू होता है वो लू फैंग से मिलने के लिए आता है। लू फैंग तुरंत सक्लूजन के बाहर आता है एंड वो डी चू से मिलता है एंड वो कहता है क्या हुआ, आप आज इतना ज़्यादा हड़बड़ाए से क्यों लग रहे हो? डी चू होता है वो लू फैंग से तुरंत कहता है क्या क्या तुम्हें पता है कि royal family of Asian Yangfeng country ने कुछ हेवन लेवल के मिशन को इशू किया है? हेवन लेवल के मिशन के बारे में सुन के इवन जो लू फैंग होता है वो भी थोड़ा सा सरप्राइज होता है। उसे ज़्यादा कुछ तो नहीं पता था, लेकिन बस उसे इतना ही पता था कि इस तरीके के जो मिशन है वो बस हाई लेवल के जो फर्स्ट क्लास मार्केस होते हैं उन्हीं लोगों को मिलते थे। इसके थ्रू जो इनहेरिटेंस मिलता है वो सही में काफी ज्यादा टेरिफाइंग होता है। एंड एक हेवन लेवल के मिशन को आने के लिए लगभग लगभग hundred of thousands of year लग जाता है। डी थोड़े से परेशानी भरी आवाज के अंदर लू फैंग से कहता है कि मुझे फर्स्ट क्लास मार्किस बने हुए ज्यादा टाइम नहीं हुआ एंड मुझे इतने जल्दी हेवनली मिशन मिल गया। जो टॉप सेवन फर्स्ट क्लास के मार्किसेस है उनके अंदर से मैं सबसे ज्यादा कमजोर हूँ। बारी जो कंपटीशन होने वाला है ये सही में काफी ज्यादा ट्रबलसम होगा, यानी कि काफी ज्यादा दिक्कतें आने वाली है। लू फैंग को समझाता है कि जो हेवन लेवल का मिशन है ये तीन सब टास्क के अंदर डिवाइडेड है। पहले जो दो सब टास्क है वो तो डी चू को ही करने पड़ेंगे कि वो किसी भी आउटसाइड फोर्स की मदद नहीं ले सकता, लेकिन जो थर्ड टास्क है उसके अंदर वो बाहर वालों की भी मदद ले सकता है। ये चीज सुन के लू फैंग समझ चुका था डी चू उससे क्यों मिलने के लिए आया है। डी चू लू फैंग से कहता है कि अगर मैंने इस हेवनली मिशन को कंप्लीट कर लिया लगभग लगभग अगले सौ एपॉक्स के अंदर अंदर वो चौदह रिलम के पीक के ऊपर पहुंच जाएगा। इस चीज को सुन के लू फैंग भी थोड़ा सा एक्साइटेड होता है एंड वो कहता है चाहे कुछ भी हो जाए हमें इस चीज के लिए लड़ना है, हम इस अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं कर सकते। नहीं पता कि अगला हेवन लेवल का मिशन कब आएगा। डी चू लू फैंग से कहता है कि जो थर्ड सब टास्क है उसके अंदर ब्लड स्पिरिट गोल्ड पिरल के लिए हम लोगों को फाइट करनी पड़ेगी एंड उस चीज के लिए मैं टोटली आप ही के ऊपर डिपेंड हूँ, आप ही हो जो मेरी मदद कर सकते हो, आप ही के पास उतनी ताकत है कि आप उस चीज के लिए लड़ सको। ये पूरी की पूरी ओरिजिन कॉन्टिनेंट के अंदर बस एक ही जगह है जहाँ पे ब्लड स्पिरिट गोल्ड पिरल उगता है फिर अपीयर होता है एंड वो है इन दो एशियन कंट्रीज की बाउंड्रीज के ऊपर जहाँ पे सबसे ज्यादा युद्ध होता है एंड इस जगह पे सबसे ज्यादा गॉड किंग लेवल के वॉरियर मारे भी जाते हैं। तो चौदह रिलम के वॉरियर्स की तो कोई औकात ही नहीं है, लेकिन इतने जल्दी भी गॉड किंग लेवल्स की वॉरियर्स की फाइट नहीं होती क्योंकि ज्यादातर यहाँ पे चौदह रिलम के वॉरियर्स की फाइट होती है एंड अगर गलती से कोई गॉड किंग आ जाए तो फिर यहाँ पे युद्ध छिड़ जाता है। नेचुरली बाकी के जो भी फर्स्ट सेवन क्लास के मार्किस है उनकी तरफ से भी जो भी हेल्पर जाएंगे वो सारे के सारे चौदह रिलम ट्रांजेंट लेवल के ही होंगे या फिर चौदह रिलम की पीक लेवल के ऊपर होंगे। तो ऐसे में अगर डी चू को कंपटीशन के अंदर उतरना है तो बस एक चौदह रिलम के ट्रांजेंट लेवल के वॉरियर के ऊपर ही डिपेंड रह सकता है जो कि लू फैंग था।
Luo Feng एक लंबी सांस लेता है एंड कहता है, आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ सुन के जो डीजू होता है वो खुश हो जाता है एंड कहता है कि ब्रदर लुए, आप मेरा इस टास्क को कंप्लीट करने में मदद कर दो। के बाद फ्यूचर के अंदर मैं आपको कभी परेशान नहीं करूंगा, फिर लंबे टाइम तक तो डेफिनेटली नहीं करूंगा, मतलब लगभग लगभग tens of thousands of epochs के लिए। लू फेंग कहता है कि आपको इतना कुछ बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं अपना बेस्ट परफॉर्म करूंगा इस Mission के अंदर। आफ्टर ऑल आप ही के कारण चड्डू के अंदर मुझे एक गेस्ट ऑफिशियल के तौर पर रिक्रूट किया गया, आप ही की वजह से मैं एम्परर चू का पर्सनल डिसाइपल बन पाया। मैं बस एक गेस्ट ऑफिशियल हूँ आपका, मैं इसलिए ये Mission नहीं कर रहा कि हम दोनों की काफी अच्छी खासी दोस्ती है एंड मैं हमारी इस दोस्ती के लिए इस Mission को कंप्लीट करूंगा। जिसके बाद जो एम्परर चू होता है वो स्माइल करता है एंड thanks कहता है Luo Feng को एंड फिर वो Luo Feng से कहता है कि तुम्हें काफी तक केयरफुल रहना पड़ेगा कि जब ये ब्लड स्पिरिट गोल्डन पर्ल उगता है या फिर बॉर्न होता है बस बाउंड्रीज के ऊपर दस दिन के लिए ही रहता है। दस दिन के बाद वो जो ब्लड स्पिरिट गोल्डन पर्ल है वो ब्लड स्पिरिट पॉइजन पर्ल के अंदर कन्वर्ट हो जाता है एंड एक बार जब वो ब्लड स्पिरिट पॉइजन पर्ल के अंदर कन्वर्ट हो जाता है तो फिर वो इस Mission का कोई भी पार्ट नहीं रह जाता, उसे डायरेक्टली गॉड किंग लेवल के द्वारा उठा लिया जाता है। चू Luo Feng से कहता है कि मैं डी चू रॉयल फैमिली से बिलोंग करता हूँ, जो फर्स्ट सेवन क्लास के मार्किसेस है, मैं डेफिनेटली उन लोगों से वीक हूँ, लेकिन मैं ऑलरेडी चौथी लेवल के टॉप तक पहुंच चुका हूँ। मोरओवर जो वो जो मेरे दो इंडिविजुअल टास्क है मेरे लिए काफी ज्यादा मुश्किल होंगे। स्टिल मैं इतना तो पता कर सकता हूँ कि मैं उन टास्क के अंदर डेफिनेटली बॉटम के ऊपर तो बिल्कुल भी नहीं रहूंगा। रही बात तीसरे टास्क की, तो जितने भी फर्स्ट क्लास के मार्किसेस है वो सारे के सारे ब्लड स्पिरिट गोल्डन पर्ल वाले Mission के लिए अपने लिए कोई ना कोई चौथ ट्रांजेंट लेवल के वॉरियर से ही मदद मांगेंगे एंड इस वक्त वो सारे के सारे थर्ड एंड फोर्थ पोजीशन के लिए कम्पीट कर रहे होंगे। ये फर्स्ट एंड सेकंड पोजीशन के लिए कम्पीट करना लिटरली काफी ज्यादा मुश्किल है। डीजीयू के पास उतनी पावर है एंड ना शायद से Luo Feng के पास उतनी पावर है। एंड ये मैं क्यों बोल रहा हूँ ये आपको आगे जाके पता चलेगा। एट the end Luo Feng कुछ भी नहीं कहता, वो बस इतना ही कहता है कि ये जो ब्लड स्पिरिट गोल्डन पर्ल वाला Mission है इसे मेरे ऊपर छोड़ दो। रही बात रैंकिंग की, तो उसके बारे में तो मैं कुछ भी नहीं कह सकता। चू तुरंत जो Mission की जितनी भी डिटेल्स होती है वो सारी की सारी Luo Feng को भेज देता है। Luo Feng तुरंत सारी की सारी Mission की इंपॉर्टेंट डिटेल्स को पढ़ लेता है एंड उसे पता चलता है कि ये जो Mission है ये लगभग लगभग एक हज़ार दिन के बाद शुरू होने ये जो Mission है इसकी एक्सपायरी डेट लगभग लगभग एक सेंचुरी के आसपास है। सीन शिफ्ट होता है हम लोगों को कैपिटल ऑफ चू के अंदर चू जैंग देखने के लिए मिलता है, क्योंकि अपने विला के अंदर आराम से बैठ के दारू पी रहा था। अभी सडनली एक अजीब सी इनविजिबल वेव आती है जो कि उसे पूरी तरीके से घेर लेती है एंड अचानक से वो एक इल्यूजनरी वर्ल्ड के अंदर टेलीपोर्ट हो जाता है। जो चू चैंग हाओ था वो थोड़ा सा कंफ्यूज था। तुरंत उसके सामने एक फिगर अपीयर होता है। चू चैंग हाओ से कहता है, मार्किस चू चैंग हाओ, मैं तुम्हारा काफी लंबे टाइम से इस कोर्टयार्ड के अंदर इंतजार कर रहा था। चू चैंग हाओ कहता है कि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम मुझे इस तरीके से इल्यूजन वर्ल्ड के अंदर ड्रैग कर लोगे। चू चैंग हाओ कहता है, क्या तुम तुम लियांजी पैलेस वाले लोग जो कि पूरी की पूरी ओरिजिन कॉन्टिनेंट के अंदर इतना ज़्यादा फेमस हो, तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत है कि तुम मुझे बस इल्यूजन्स के अंदर ही बुला सकते हो मिलने के लिए। अभी वो जो मिस्टीरियस फिगर होता है वो चू चैंग हाओ से कहता है, जो चड्डू सिटी है वो फ्लेम विंड एंसेस्टर के द्वारा पर्सनली रिफाइन की गई है एंड इस चड्डू सिटी के अंदर जो टू रिलम पैलेस है उसे भी काफी ज़्यादा केयरफुल रहना पड़ता है। मुझे माफ करना चू जैंग जिन लोगों को टू रिलम पैलेस के बारे में नहीं पता, मैं आप लोगों को बता दूं ये एक डार्क हिडन फोर्स है। तरीके से you country, she country, Yangfeng country, thunder country या फिर टियामू एशियन कंट्री, ये जितनी भी बड़ी बड़ी फर्स्ट क्लास की कंट्रीज है सारी की सारी सरफेस लेवल के ऊपर आती है, यानी कि ये टॉप फोर्सेज है। लेकिन इतनी सारी टॉप फोर्सेज है तो डेफिनेटली विलन्स की भी एंट्री होनी चाहिए। सो इन्हीं सारी फोर्सेज के बीच में काफी सारी डार्क फोर्सेज भी है जो कि काफी ज्यादा मिस्टीरियस होती है। गाइस आप लोग बिलीव नहीं करोगे कि ये जो डार्क फोर्सेज है इसके अंदर जो लोग मिले हुए रहते हैं वो सारे के सारे इन्हीं बड़े एशियन कंट्रीज से लोग होते हैं। यानी कि मे भी हो सकता है कि जो यांगफेंग एशियन कंट्री के जो थर्टीन बड़े बड़े एम्परर्स है उन थर्टीन एम्परर्स के अंदर से कुछ डार्क फोर्सेज से जुड़े हुए हो सीक्रेटली, उनके थ्रू इनको काफी सारे रिसोर्सेज एंड काफी सारी डार्क डिवाइन पावर्स मिलती है। इन डार्क फोर्सेज की सबसे बड़ी अच्छी चीज ये होती है कि जो भी इन डार्क फोर्सेज के अंदर होती है उनकी आइडेंटिटी पूरी तरीके से मिस्टीरियस होती है। तो कोई भी यांगफेंग एशियन कंट्री के अंदर रह के आराम से डार्क फोर्सेस के थ्रू भी अपना हाथ मिला सकता है एंड वो यांगफेंग एशियन कंट्री के अंदर रह रह के यांगफेंग एशियन कंट्री को ही खोखला कर रहा होगा। उसके बाद वो जो फिगर होता है वो डायरेक्टली चू हैंगा उसे कहता है मैं बस एक ऑर्डिनरी मेंबर हूँ टू रिलम पैलेस के अंदर, मैं इजीली तुम्हारी मदद कर सकता हूँ तुम्हें इस हेवन लेवल के Mission के अंदर फर्स्ट प्लेस के ऊपर लाने के लिए। एंड तुम्हें एक चीज समझ आनी चाहिए कि जितने भी फर्स्ट क्लास मार्किसेस है एम्परर चू लीनिएज के अंदर, उसके अंदर से जो मार्किस चूइंग है वो सबसे ज़्यादा फर्स्ट लेवल के ऊपर है, कि वो मोस्ट पावरफुल है। उसके बाद चू फैंग एंड मार्किस चूजी आता है एंड तुम फोर्थ नंबर के ऊपर आते हो। तक बाहर से कोई एक्सटर्नल स्ट्रॉन्ग फोर्स तुम्हारी मदद नहीं करती, तुम इवन टॉप थ्री के अंदर भी नहीं आ सकते खुद के बल के ऊपर। तुम्हारी मदद कर सकता हूँ टॉप थ्री के अंदर आने के लिए, लेकिन बदले में तुम्हें मुझे आधे रिसोर्सेज देने पड़ेंगे जो भी तुम्हें मिलेंगे। इस सुन के जो मार्किस चूजैंग होता है वो उस बंदे की तरफ देखते हुए कहता है क्या आधे रिसोर्सेज, क्या तुम पागल हो चुके हो? सारे के सारे रिसोर्सेज मेरे royal family of Yangfeng Asian country क्या है। तुम लिंगियम पैलेस वाले लोग सही में काफी ज्यादा बोल्ड हो। वही वो जो फिगर होता है वो कहता है ये सारी की सारी चीजें वॉलेंट्री है, यानी कि अगर तुम्हें मानना है तो ठीक है, अगर तुम नहीं मानते तो कोई दिक्कत नहीं, मैं तुम्हें फोर्स नहीं करूंगा एंड ना अगली बार कभी डिस्टर्ब करूंगा। ये सब चीजें सुनने के बाद ये जो बंदा होता है ये थोड़ा सा सोचता है। ये काफी अच्छी तरीके से जानता था कि जितने भी सेवन फर्स्ट क्लास मार्किसेस है एम्परर चू लीनिएज के, उनके अंदर से ये सबसे ज्यादा कम पोटेंशियल वाला बंदा है। क्योंकि इवन अगर मार्किस चूयू की बात करें उनके पास भी चौदह रिलम ट्रांसेंड लेवल के वॉरियर का सपोर्ट है, यानी कि लो है डैश हैंग का। चीजें सुनने के बाद ये बंदा फाइनली कहता है देखो अगर तुम मेरी फर्स्ट पोजीशन आने में मदद करते हो तो मैं तुम्हें आधे रिसोर्सेज दे दूंगा, एंड अगर तुम सेकंड प्लेस पे मेरे को लेके आते हो तो मैं तुम्हें ट्वेंटी परसेंट रिसोर्सेज दूंगा, एंड अगर तुम थर्ड पोजीशन पे लेके आते हो तो मैं तुम्हें टेन ही परसेंट दूंगा। अगर मैं टॉप थ्री में से किसी पोजीशन के ऊपर नहीं आता तो इवन रिसोर्सेज के बारे में सोचने की जरूरत भी नहीं है तुम्हें। वो जो सामने वाला फिगर होता है वो कहता है कि इस Mission को करने में सही में काफी ज्यादा मेहनत लगने वाली है, डेफिनेटली अपना बेस्ट दूंगा, बट अगर मैं फर्स्ट पोजीशन के ऊपर आता हूँ तो मैं आधा रिसोर्सेज चाहता हूँ, मैं अगर सेकंड पोजीशन के ऊपर आता हूँ तो मैं तुमसे थर्टी परसेंट रिसोर्सेज लूँगा, एंड अगर मैं थर्ड रैंक के ऊपर आता हूँ तो तुम्हें बस ट्वेंटी परसेंट देने की ज़रूरत है, इससे नीचे मैं नहीं मान सकता। फाइनली इन लोगों की जो डील होती है वो इतने इसमें डन हो जाती है। डील डन होने के बाद वो जो मिस्टीरियस फिगर होता है वो चू चांग की तरफ देखता है एंड कहता है ये जो डील है ये कॉज एंड इफेक्ट के अंडर हुई है, तो मुझे धोखा देने के बारे में सोचना भी मत, क्योंकि तुम कॉज एंड इफेक्ट के बैकलैश कर्मा के बारे में काफ़ी अच्छी तरीके से जानते हो। इसके बाद फाइनली जो चूजैंग था वो उस इल्यूजनरी वर्ल्ड से बाहर निकल जाता है एंड जैसे ही वो बाहर आता है उसे ऐसा लग रहा था जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो। वो अभी भी उसी टेबल के ऊपर बैठा हुआ था। इसके बाद जो चूजैंग होता है वो कर्मा बैकलैश के बारे में सोचता है। फिर वो सोचता है कि जितने भी पीक लेवल के चौथ रिलम के वॉरियर है उसने कभी भी ऐसा नहीं सोचा कि वो कभी टू रिलम पैलेस के साथ हाथ मिलाए, उनके साथ हाथ मिलाने के बाद वो पूरी तरीके से बर्बाद हो जाए। फिर वो सोचता है कि आफ्टर ऑल वो वीक है, उसे एक्सटर्नल फोर्सेस की जरूरत है and at the end resources ही सबसे ज्यादा मायने रखता है। तरीका मैटर नहीं करता कि कोई तरीका सही हो या गलत, एज लॉन्ग एज उसके पास सफिशिएंट रिसोर्सेज होंगे वो जल्दी डिवाइन किंग रिलम के ऊपर अपना ब्रेक थ्रू कर लेगा। अगर एक बार वो डिवाइन किंग रिलम के ऊपर अपना ब्रेक थ्रू कर लेता है तो ट्रीटमेंट फर्स्ट क्लास के मार्किसेस को मिलता है उससे डिवाइन किंग रिलम का ट्रीटमेंट काफी ज्यादा अलग होता है। सीन शिफ्ट होता है एंड हम लोग को चू यिंग हाओ देखने के लिए मिलता है। ये बंदा भी अपने लिए किसी से मदद मांग रहा था। ये अपने एक पुराने दोस्त को फोन करता है जो कि काफी ज्यादा पावरफुल था एंड इसका नाम था सिस्टर बियून। ये एक लड़की थी। ये जो ग्रेट सेज बियून थी ये एक्चुअल में डायरेक्ट डिसाइपल थी एम्परर क्वीन की। एम्परर क्वीन कौन है ये बताने की जरूरत नहीं है। ये उन थर्टीन एम्परर्स के अंदर से one of the most powerful emperor है एंड इनके सबसे ज्यादा डिसाइपल है एंड ये अपने डिसाइपल को पढ़ाने में सबसे ज्यादा अच्छे है। एंड ये जो लड़की है बियून ग्रेट सेज ये चौदह रिलम ट्रांजेंट लेवल के ऊपर है एंड ये भी एम्परर क्वीन की डायरेक्ट डिसाइपल है। ये इकलौती डिसाइपल है एम्परर क्वीन की जो कि चौदह रिलम ट्रांजेंट लेवल के ऊपर है। इसको छोड़ के इसके बाकी के जितने भी सीनियर ब्रदर सिस्टर है जो कि एम्परर क्वीन के डिसाइपल है वो सारे के सारे गॉड किंग लेवल के ऊपर है। एंड इसको जो भी रिसोर्सेज मिलते हैं एम्परर क्वीन से वो डेफिनेटली काफी ज्यादा हाई लेवल के होते हैं एंड एक्सट्रीमली पावरफुल होता है, इसलिए ये लड़की काफी ज्यादा पावरफुल है। तो यिंग हाओ इस लड़की से कहता है सीनियर सिस्टर इस बार ये जो टास्क असाइन किया गया है इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा भयानक लेवल का कंपटीशन होने वाला है एंड जो blood spirit golden beads collect करने का टास्क है उसके लिए मुझे आपकी मदद चाहिए। ये चीज़ सुनने के बाद वो जो लड़की होती है वो कहती है मेरे मास्टर ने मुझे कहा था काफ़ी सारे रॉयल अलाइट्स मेरी मदद मांगने के लिए आएंगे, लेकिन उनमें से सबसे ज़्यादा जो टैलेंट है डी चू लीनिएज के अंदर वो तुम्हारे अंदर है एंड तुम्हारे काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि तुम फ्यूचर के अंदर एक डिवाइन किंग रेलम के वॉरियर बनो। अगर मुझे किसी की मदद करनी हो तो मुझे तुम्हारी मदद करनी चाहिए क्योंकि तुम्हें सबसे ज़्यादा बेस्ट रिसोर्सेज मिलेंगे। चीज़ सुनने के बाद जो चुइंग होता है वो कहता है सही में जो एम्परर डी क्विंग है वो सही में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, उन्होंने मेरे बारे में इतना कुछ सोचा, मैं लिटरली उनका काफ़ी ज़्यादा आभारी हूँ। एम्परर क्विंग ने बस कुछ शब्द यिंग हाओ के बारे में कहे थे एंड इसी के कारण जो यिंग हाओ का स्टेटस था वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका था। इसी कारण जो यिंग हाओ था उसे बाकी के first seven first class marquis से ज़्यादा रिसोर्सेज मिलते थे। ये लड़की कहती है कि उस mission को मेरे ऊपर छोड़ दो, मैं तुम्हें बस अभी के लिए ये कह सकती हूँ कि मैं अपना बेस्ट परफॉर्म करूंगी उन ब्लड स्पिरिट गोल्ड बीट्स को कलेक्ट करने के लिए, बट मैं चाहती हूँ कि तुम भी अपना बेस्ट परफॉर्म करो। तो यिंग हाओ हा के अंदर मुंडी हिला देता है। इसके बाद ये लड़की यहाँ से चली जाती है। जो चुइंग हाओ होता है वो मन ही मन सोचता है बस एम्परर क्वीन के उन वर्ड्स के कारण ही काफ़ी सारे गॉड किंग लेवल के वॉरियर्स एंड कुछ चौजलम ट्रांजेंट लेवल के लोग इसके साथ दोस्ती करना चाहते हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि पूरी की पूरी ओरिजिन कॉन्टिनेंट के अंदर कुल मिला के बस 72 ही चौजलम ट्रांजेंट लेवल के वॉरियर्स है।
उन 72 चौज ट्रांजेंट के अंदर से ये जो सिस्टर बिन्यून है, ये काफ़ी ज़्यादा टॉप लेवल के ऊपर आती है। हमें देखने के लिए मिलता है कि जब हेवन लेवल Mission की अनाउंसमेंट हुई थी, सारे के सारे फ़र्स्ट सेवन क्लास के मार्किस इधर उधर से मदद मांग रहे थे। सब लोग बिज़ी थे अपने लिए कोई ना कोई हेल्पर ढूँढने के लिए। जो लू फैंग था वो काफ़ी था कैजुअली अपने केव के अंदर चल रहा था। एक इनविजिबल वेव आती है जो कि लू फैंग के कॉन्शियसनेस को एक वर्चुअल वर्ल्ड के अंदर खींचने की कोशिश करती है। बट जो लू फैंग की सोल थी वो एसेंस टेक्निक के द्वारा बाइंड थी, यानी कि लू फैंग की will power technique. साथ ही साथ उसके will power को स्टार टावर भी प्रोटेक्ट कर रहा था। एंड लू फैंग की जो will power थी वो ऑलरेडी गॉड किंग लेवल के सेकंड लेवल के ऊपर थी, इसलिए ये जो फोर्स था ये लू फैंग का कुछ भी नहीं उखाड़ पाता। नेचुरली लू फैंग को एक पावरफुल फ्लक्चुएशन तो फील होती है जो कि उसे खींचने की कोशिश कर रही थी, बट जब वो पावर लू फैंग को वर्चुअल यूनिवर्स के अंदर नहीं खींच पाती तो वो पावर खुद लू फैंग के सामने आ जाती है एक बर्ली फिगर के साथ। फिगर लू फैंग के सामने आता है, लू फैंग उस फिगर की तरफ़ काफ़ी गुस्से में देखता है। वो फिगर लू फैंग की तरफ़ देखता है और स्माइल करते हुए कहता है, ग्रेट सेज लू है, क्या आपने कभी पैलेस ऑफ़ टू वर्ल्ड के बारे में सुना है? इस बारे में सुनने के बाद जो लू फैंग होता है वो थोड़ा सा शॉक होता है, क्योंकि उसने मास्टर जाओ शेंग की एंड डुआंगडोंग रिवर के इनहेरिटेंस से थोड़ा बहुत पढ़ा था कि ओरिजिन कॉन्टिनेंट के अंदर काफ़ी सारी फोर्सेज है। उसके अंदर कुल मिला के दो टाइप के फोर्सेज आते हैं, एक ओपन फोर्सेज एंड एक हिडन फोर्सेज। ओपन फोर्सेज वो सारे के सारे फोर्सेज है जो कि ऊपर ऊपर से आता है, यानी कि टॉप टेरिटरीज के अंदर आता है। अंदर काफ़ी सारी एशियन कंट्रीज आती है, जैसे कि टियामू कंट्री, वेंची कंट्री, डोंगी टेरिटरी, फ़र्स्ट रेट फोर्सेज जैसे कि you country, she country and बाकी और भी सारी बहुत सारी कंट्रीज। लेकिन स्टिल काफ़ी सारी जो फोर्सेज है वो हिडन है एंड उन्हें डार्क फोर्सेज कहा जाता है। वो काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस होती है, कोई भी नहीं जानता कि जो डार्क फोर्सेज है ये कितनी ज़्यादा पावरफुल है, इनके मेंबर्स कहाँ कहाँ फैले हुए हैं, यानी कि इनके जो मेंबर्स है वो इवन काफ़ी सारे एलाइड कंट्रीज़ के अंदर भी फैले हुए हो सकते हैं, जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले बताया था। इसकी काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ है कि जो गॉड किंग लेवल के वॉरियर है दो एशियन कंट्रीज है वो भी इन सारी फोर्सेस के अंदर इन्वॉल्व हो, एंड इवन काफ़ी सारी एलियन रेसेस भी जो कि इस केज से आउटसाइड वर्ल्ड के अंदर रहती है वो भी इन सब चीज़ों के अंदर इन्वॉल्व हो। एंड ये जो लियान जी पैलेस है ये उन्हीं में से एक काफ़ी ज़्यादा मोस्ट पावरफुल फोर्सेज है डार्क फोर्सेस के अंदर। इसलिए लू फैंग इन लोगों को ज़्यादा प्रोवोक नहीं करता, वो बस इतना कहता है तुम्हें मुझसे क्या चाहिए, क्या तुम मुझसे बात करना चाहते हो? बर्ली फिगर लू फैंग से कहता है, लू है तुम बस इस वक्त एक चौथ रिलम के वॉरियर हो एंड तुम नहीं जानते कि तुम्हारा आगे का जो कल्टीवेशन पाथ है वो कितना ज़्यादा डिफिकल्ट होने वाला है। जब तुम गॉड किंग लेवल के ऊपर पहुंच जाओगे तो एक एक कदम आगे बढ़ाना लिटरली काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। ये चीज़ लू फैंग नेचुरली भी काफ़ी अच्छे तरीके से जानता था कि जैसे जैसे वो पावरफुल होता रहेगा वैसे वैसे उसका जो पाथ है वो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होता जाएगा कल्टीवेशन का। फिगर लू फैंग से कहता है कि देखो रिसोर्सेज के मामले के अंदर जो दो एशियन कंट्रीज है वो बस सबसे ज़्यादा ध्यान अपने रॉयल फैमिलीज के ऊपर देती है। वन तुम एम्परर चू के डायरेक्ट डिसाइपल हो, इस वक्त तुम्हें काफ़ी अच्छे खासे रिसोर्सेज भी मिल रहे होंगे एम्परर चू से, क्योंकि इस वक्त तुम वीक हो। लेकिन सोचो जब तुम गॉड किंग लेवल के ऊपर पहुंच जाओगे तो एम्परर चू जो कि खुद गॉड किंग लेवल के ऊपर है, क्या वो अपने रिसोर्सेज तुम्हारे साथ शेयर करने के लिए तैयार होंगे? क्या वो तुम्हें पावरफुल रिसोर्सेज दे पाएंगे? इसके अलावा जो एम्परर चू है वो अपने डिसाइपल्स को ट्रेन करने में काफी ज्यादा बेकार है एंड साथ ही साथ वो तुम्हें कोई गाइडेंस भी नहीं दे सकते क्योंकि वो ओरिजिन ऑफ़ डिस्ट्रक्शन को कॉम्प्रहेंड करते हैं। एंड जहाँ तक कि मैं जानता हूँ origin of life origin of destruction और ओरिजिन ऑफ़ मैटर को कॉम्प्रहेंड करते हो। इसके अंदर से एम्परर चू बस तुम्हें ओरिजिन ऑफ़ डिस्ट्रक्शन के बारे में ही गाइड कर सकता है। बाकी के दो ओरिजिन पाथ्स के लिए तुम्हें खुद के ऊपर डिपेंड रहना पड़ेगा। इन तीन ग्रेट पाथ को एक साथ कल्टीवेट करने के लिए तुम्हें काफ़ी ज़्यादा मशक्कत लगेगी। एंड मुझे नहीं लगता कि ये तो दो एशियन कंट्रीज़ है, वो तुम्हें अपने प्रीशियस रिसोर्सेज देंगे। रही बात गाइडेंस की तो वो वैसे भी नहीं दे सकते। मैं तुम्हें ऑफ़र देता हूँ कि तुम हमारे टूर पैलेस को ज्वाइन कर लो। हमारे यहाँ पे काफ़ी सारे ऐसे इंटरनल मेंबर्स है जो तुम्हें हर चीज़ के बारे में सिखा सकते हैं। डेफिनेटली एम्परर चू से काफ़ी ज़्यादा बेटर तरीके से। एंड साथ ही साथ हम जो रिसोर्सेज तुम्हें प्रोवाइड करेंगे, वो एक अलग ही लेवल के ऊपर होंगे। तुम्हारी काफ़ी ज़्यादा इज़्ज़त करता हूँ एंड तुम्हारे अंदर काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है, इसलिए मैं तुम्हें ये ऑफ़र दे रहा हूँ। ऐसे देखा जाए, ये जो बंदा था, ये वैसे तो फोर्सफुली लू फैंग की कॉन्शियसनेस को अपने वर्चुअल वर्ल्ड के अंदर बुला के उससे ये डील साइन करवाना चाहता था, या फिर मे बी वो लू फैंग को फोर्स करना चाहता था। बट जब उसने देखा कि लू फैंग ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है एंड वो लू फैंग की कॉन्शियसनेस का बाल भी बाका नहीं कर सकता तो उसने अपना माइंड चेंज कर लिया एंड उसने लू फैंग के साथ दोस्ती करना ज़्यादा बेनिफिशियल समझा। वो बर्ली फिगर लू फैंग से कहता है टूर इलम पैलेस की तरफ़ से ऐसे ऑफ़र हर किसी को नहीं मिलते। शायद ही आज तक किसी ने हमारे टूर इलम पैलेस के इस गाइडेंस को या फिर हमारे इस ऑफ़र को कभी डिनाई किया होगा। ये जो हेवनली Mission है, ये तुम्हारे लिए एक छोटा सा टेस्ट है। तुम्हें बस इतना करना है कि तुम्हें ब्लड स्पिरिट गोल्डन ऑप्स के लिए फाइट करनी है डी चू की तरफ़ से। लेकिन जब टाइम आएगा तो तुम्हें उसे बस एक से दो ही ब्लड स्पिरिट गोल्डन ऑप्स देना है। बाकी के सारे के सारे ब्लड स्पिरिट गोल्डन ऑप्स तुम मुझे ला के दे देना। एंड I hope तुम्हें ये चीज़ ऑलरेडी पता होगी कि हमारे जितने भी मेंबर्स होते हैं, उन सभी लोगों की आइडेंटिटीज काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस रहती है। तो हमें ज्वाइन करके तुम्हें बस फ़ायदा होगा। जस्ट सोचो, तुम्हें चारों तरफ़ से फ़ायदा होगा। एम्परर चू की तरफ़ से जो भी रिसोर्सेज तुम्हें मिलेंगे, वो तो मिलेंगे ही मिलेंगे। साथ ही साथ हमारी तरफ़ से भी तुम्हें काफ़ी सारे रिसोर्सेज एंड गाइडेंस मिलेगी। इसके अलावा तुम चूयू के गेस्ट ऑफिशियल भी हो। देख लो, इन सब चीज़ों के अंदर बस तुम्हारा ही फ़ायदा है, तुम्हें बेनिफिट ही बेनिफिट मिलेगा, कोई भी नुकसान नहीं है इन सब चीज़ों के अंदर। लू फैंग उस बंदे की तरफ़ काफ़ी तो गुस्से में देखता है एंड कहता है चूयू वो मेरा बेस्ट फ्रेंड है, तुम चाहते हो कि मैं अपने दोस्त के साथ गद्दारी करूँ? इसी के साथ लू फैंग अपने हाथों को वेव करता है एंड उसके हाथों के अंदर से काफ़ी ज़्यादा पावरफुल एनर्जी फ्लक्चुएशन निकलती है, जो कि तुरंत उस फिगर से जाके टकराती है एंड वो जो फिगर होता है वो तुरंत पूरी तरीके से डिसइंटीग्रेट हो जाता है एंड वो वापस से रिकंडेंस होता है। वो फिगर लू फैंग की तरफ़ काफ़ी ज़्यादा मर्डर सेंटेंस के साथ देखता है एंड कहता है, हमारी इतनी हिम्मत। फैंग उस फिगर की तरफ़ देखता है एंड कहता है, ये चड्डू सिटी है, ये मेरे मास्टर का सिटी है, लियांजी पैलेस के लोग, तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसी हुई कि तुम मेरे साथ इस जगह पे फाइट करो? तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत कि तुम चुड्डू सिटी के अंदर आए। लिटरली इस चीज़ के लिए तो तुम्हें मानना पड़ेगा। तुम लियनजी पैलेस वाले लोग सही में काफ़ी ज़्यादा लीचड़ हो। सारी चीज़ें सुन के वो सामने वाले बंदे को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है। ये बंदा कुछ भी नहीं कर सकता था क्योंकि जो एम्परर चू था वो आफ्टर ऑल एक टॉप लेवल का बीइंग था पूरी की पूरी ओरिजिन कॉन्टिनेंट के अंदर। देखा जाए तो वो पूरी तरीके से इनविंसिबल तो नहीं था आउटसाइड वर्ल्ड के अंदर, बट स्टिल चू सिटी के अंदर देखा जाए तो वो स्टिल काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था। अनलेस और until flame wind Asian country या फिर थंडर एशियन कंट्री का कोई बड़ा पावरफुल एंसेस्टर टुडू सिटी के ऊपर अटैक नहीं करता या फिर इस बंदे के ऊपर अटैक नहीं करता, तब तक शायद ही ओरिजिन कॉन्टिनेंट के अंदर कोई इसे हरा सकता है। लू फैंग उस बंदे की तरफ़ देखता है कहता है, अभी तक यहाँ से दफ़ा नहीं हुआ, जल्दी निकल वरना तेरे को मार के भगा दूँगा यहाँ से। चीज़ सुन के वो सामने वाला बंदा आग बबूला हो जाता है एंड वो कहता है, तुम्हें सही में कोई आइडिया नहीं है कि तुम क्या कह रहे हो। तुम्हें सही में कोई आइडिया नहीं है कि तुम क्या खोने वाले हो। तुम्हें इस चीज़ के बारे में सही में काफ़ी ज़्यादा रिग्रेट होने वाला है फ्यूचर के अंदर। एंड आज जो भी तुमने किया है, इन सब चीज़ों के कॉन्सिक्वेंसेस तुम्हें फ्यूचर के अंदर भुगतने होंगे। इसके बाद वो बंदा यहाँ से गायब हो जाता है। उसके गायब होने के बाद Luo Feng के फेस के ऊपर एक छोटी सी स्माइल होती है। एंड Luo Feng कहता है, ये इडियट। Luo Feng मन ही मन सोच रहा था कि उसके पास अपना खुद का एक वर्ल्ड बीस्ट है, यानी कि मोरुशा। जब वो पीक लेवल के ऊपर चला जाएगा सही में तब ये सारी की सारी डार्क फोर्सेस क्या वो उससे पंगा लेने की कोशिश करेगी? डार्क फोर्सेस ये हमेशा छुपी रहेगी, क्योंकि वो कभी Luo Feng के साथ लड़ना ही नहीं चाहेगी। इसके बाद Luo Feng मोरुशा को समन करता है। इस वक्त जो Luo Feng था वो स्टार टावर के एक फ्लोर के ऊपर था। मुरुशा वहाँ पे आता है। मुरुशा देखता है कि उसके सामने एक बहुत बड़ी गोल्डन स्केल बीटल कॉप्स की डेड बॉडी पड़ी हुई है। इसके अंदर से काफी ज्यादा पावरफुल रिलम सेंस आ रहा था, इसका और काफी ज्यादा पावरफुल था। इस डेड बॉडी को देखने के बाद मुरुशा कहता है, मास्टर मास्टर क्या ये मेरे लिए है? एंड इस चीज को देख के मुरुशा काफी ज्यादा खुश हो जाता है। Luo Feng स्माइल करते हुए कहता है कि ये मटेरियल है जो कि मुझे मेरे मास्टर ने दिया है, ये मेरे प्रैक्टिस के लिए है। तो मुरुशा को पता चलता है कि ये Luo Feng के प्रैक्टिस के लिए है, तो वो डेफिनेटली थोड़ा सा डिसअपॉइंट हो जाता है। नो मैटर what, वो कितना ही ज्यादा लालची क्यों ना हो जाए, बट जो उसके मास्टर का वो उसे उससे नहीं चुरा सकता। लेकिन तभी Luo Feng कहता है कि मैं ऑलरेडी ये जो डेड बॉडी है इसके अंदर से वन परसेंट जितने भी इंग्रेडिएंट्स थे जिनकी मुझे जरूरत थी अपने प्रैक्टिस के लिए वो मैं ले चुका हूँ एंड वो मेरे कल्टीवेशन के लिए काफी होंगे। बाकी ये जो पूरी की पूरी डेड बॉडी है ये तुम रख सकते हो। जिस सुन के मुरुशा तुरंत काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाता है एंड नाचने लग जाता है कि आफ्टर ऑल ये कोई भी ऑर्डिनरी कॉप्स नहीं था, यानी कि ये कोई ऑर्डिनरी डेड बॉडी नहीं थी, किसी भी चौदह रिलम के वॉरियर से काफी ज्यादा पावरफुल डेड बॉडी थी। इवन ये ऑर्डिनरी गॉड किंग लेवल से भी ज्यादा पावरफुल बॉडी थी। Luo Feng कहता है कि देखो ये जो डेड बॉडी है काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है एंड ये जो बीस्ट है ये इतना ज़्यादा पावरफुल है, ये आराम से गॉड किंग लेवल के वॉरियर से फाइट कर सकता है। तो इस बॉडी को कंज्यूम करो अच्छी से एंड काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बनो। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिसोर्स है, तो मैं होप करता हूँ कि तुम इसे काफ़ी अच्छी तरीके से यूटिलाइज करोगे। मुरुशा कहता है डेफिनेटली मास्टर, मैं आपको शिकायत का कोई मौका नहीं दूंगा। इसके बाद जो मुरुशा होता है वो क्रॉस लेग करके बैठ जाता है एंड इस बॉडी को ऑब्जर्व करना शुरू कर देता है। यहीं पे ये चैप्टर होता है खत्म। होप करता हूँ कि आपको ये चैप्टर पसंद आया होगा। माफ़ करना कि प्रीमियम वीडियो आने में इस बार थोड़ा सा लेट हो गया, बिकॉज मैं थोड़ा सा बिजी हो गया था पिछले कुछ दिनों के अंदर। बट चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, अगला प्रीमियम वीडियो आपको कल ही देखने के लिए मिल जाएगा। तो जिन भी लोगों को प्रीमियम वीडियो खरीदना होगा वो कल वापस से खरीद सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।